देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट english में जो हमारे जब हम कोई भी चीज़ पढ़ते हैं तो वहाँ हमें अक्सर मिलते हैं, तो हम समझेंगे इसको। सबसे पहले हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं ताकि बेहतर तरीके से समझ सकें। तो पहला एग्जाम्पल है आपका his scissors has have been broken. दूसरा है, दूसरा है my spectacles have has been framed. ठीक है, नेक्स्ट है aPairOf trousers are dirty. Next है aPairOf pants is new. Next है आपका his spectacles has been framed. Next है आपका हर सीजर्स हैज़ बीन सोल्ड। ठीक है, अब समझते हैं कि इसमें करेक्ट कौन सा है और गलत क्या है। सबसे पहले समझते हैं हम लोग कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट इसका क्या होता है। सबसे पहले अगर देखा जाए कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है, सबसे पहले देखा जाए तो अगर जो सीजर्स या स्पेक्टेकल्स, ट्राउजर्स, पैंट या देख लिया जाए पैजामाज या ग्लासेस, ये ऐसे एक चीज होते हैं कि इनमें दो पार्ट होते हैं। ठीक है, अब कैसे दो पार्ट होते हैं, फॉर एग्जांपल मान लीजिए आप लोग ने चश्मा देखा होगा, ठीक है, ग्लासेस, ठीक है, तो इसमें दो ठो पार्ट हैं। ठीक है, इसमें देखो एक पार्ट ये हो गया, एक पार्ट ये हो गया, तो इसमें दो पार्ट हो गए। इसलिए देखा जाए तो इसको प्लूरल माना जाता है। लेकिन जब इसको एज ए प्लूरल नाउन के रूप में का यूज करेंगे तो वहाँ पे ऑफिशियली है कि मतलब प्लूरल वर्ब ही लेगा। तो इसलिए अगर जो हम इसे सीजर्स या स्पेक्टेकल्स या ट्राउजर्स या पैंट्स या पैजामा या ग्लासेस को अगर जो हम लोग प्लूरल के रूप में यूज़ करेंगे, प्लूरल नाउन के यूज रूप में, तो प्लूरल लगेगा। अगर जो इनको सिंगुलर बनाना चाहें तो इनका एक रूल होता है, जैसे होता है aPairOf. aPairOf अगर जो लगाने के बाद हम लोग यूज करेंगे तो इसको हम लोग सिंगुलर बनाते हैं। कैसे बनाते हैं हम समझते हैं अब इस एग्जाम्पल में। ठीक है, तो सबसे पहला एग्जाम्पल है, कह रहा है his scissors have been broken. ठीक है, इसमें देखा जाए पहले में तो his scissors have been broken, तो यहाँ पे देखा जाए तो सीजर्स हो गया, इसका जैसे मैंने आपको बताया था दो पार्ट होते हैं, एक एंड दो। ठीक है, तो जो कैंची होती है उसके दो पार्ट होते हैं। ठीक, तो दो पार्ट होते हैं जो, ठीक है, तो इसके दो पार्ट होते हैं, इसलिए यहाँ पे देखा जाए तो हैव का यूज किया गया है, तो मतलब ये करेक्ट है। ठीक है, ये आपका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट लिखा है my spectacles has been framed, तो ये क्या सही है गलत है इसमें सबसे पहले समझते हैं। तो इसको देखा जाए स्पेक्टेकल का यूज किया गया है, तो इसमें जब प्लूरल नाउन के रूप में यूज किया है, यानी प्लूरल नाउन के रूप में यूज किया है इसका, तो इसलिए हैज यानी कि सिंगुलर है, तो इसलिए इसका यूज नहीं करेंगे, बल्कि यहाँ पे हैव होना चाहिए था, इसलिए गलत है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं aPairOf trousers are dirty. <clears throat> Sorry, यहाँ पे देखा जाए हमने इसको Pair of trousers are dirty, यहाँ पे हम लोग ने सिंगुलर के रूप में यूज किया है। तो यहाँ पे देखा जाए तो हमारा ये जो करेक्ट आंसर होना चाहिए था, लेकिन क्या है कि हमने आर का यूज कर दिया है, लेकिन ये इसलिए गलत है क्योंकि ये सिंगुलर हो गया, तो सिंगुलर के साथ में ट्राउजर्स के साथ में सिंगुलर वर्ब ही यूज होगी, इसलिए ये गलत है। बल्कि नेक्स्ट देखा जाए aPairOf pants is new, तो यहाँ पे हमने पेयर के लगाने के बाद ये सिंगुलर बन जाता है, तो यहाँ पे हमने सिंगुलर का वर्ब का यूज किया है, इसलिए ये करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं his spectacles has been framed, यहाँ पे क्या करेक्ट है, यहाँ पे देखा जाए his spectacles, spectacles has been framed, तो यहाँ पे हैज़ का यूज किया गया है, इसलिए ये देखा जाए यानी ये भी गलत है। लेकिन नेक्स्ट लिखा है हर Caesars हैज़ बीन सोल्ड, ठीक है, तो यहाँ पे जो है तो यहाँ भी ये हमारा गलत है क्योंकि हर Caesars हैज़ बीन सोल्ड लिखा है, इसलिए ये हमारा गलत है, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा, इन कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया होगा कि इसमें क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए। अगर जो हम इसमें जैसे his spectacles has been framed की जगह अगर जो हम हैव लगा देते हैव बीन, तो ये करेक्ट हो जाता। लेकिन इसमें जो लास्ट में है हर Caesars हैज़ बीन सोल्ड, यहाँ भी अगर जो हम लोग हैव बीन सोल्ड लिख देते तो ये आपका करेक्ट हो जाता। यहाँ पे सिर्फ वर्ब की मिस्टेक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you watching this video.